हेलो एवरीवन, तो चलिए करते हैं फिर से हम लोग मिसलेनियस कॉमन एरर्स का प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर वन से। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर वन देखो, tea which I am drinking is hot. ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कह रहा है कि चाय जो मैं पी रहा हूँ, चाय जो मैं पी रहा हूँ वो गर्म है। ठीक है, यहाँ पे देखो कि टी है, अनकाउंटेबल नाउन के पहले प्राय हम लोग आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं, ये बात आप भी जानते हैं। बहुत सारे बच्चे ऑप्शन बी में मार्क किए होंगे। बी में इसलिए मार्क किए होंगे क्योंकि वो चाय के लिए हमेशा टेक का यूज करते आ रहे हैं, जैसे I am taking tea, I take tea, etcetera etcetera. तो टेक मीन्स होता है पीना, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन किसी भी पेय को पीने के लिए आप ड्रिंक का प्रयोग कर सकते हैं। हम लोग टेक का प्रयोग टी के लिए अक्सर क्यों करते हैं? क्योंकि चाय को हल्की मात्रा में लेते हैं और किसी भी भोजन को या फिर पेय को हल्की मात्रा में ग्रहण करने के लिए टेक का प्रयोग होता है। ध्यान दीजिएगा, it means खाना, खाना होता है, have means ग्रहण करना और टेक मीन्स लेना। कोई भी भोजन को या पेय को आप लाइट लेते हैं, हल्का लेते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं टेक। तो टेक, टेकिंग भी सही है और ड्रिंकिंग भी सही है। मैं क्या आपको बताया कि किसी भी पेय को पीने के लिए ड्रिंकिंग का प्रयोग बिल्कुल सही है। ये कोई जरूरी नहीं है कि टी के लिए हमेशा टेक ही होगा, ड्रिंक भी सही है। लेकिन यहाँ पे देखिएगा पार्टिकुलर सेंस है, कोई भी चाय नहीं बल्कि जो चाय मैं पी रहा हूं वो गर्म नहीं है। ये क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन। और रिलेटिव प्रोनाउन जब किसी एंटीसीडेंट के बाद आकर, जब किसी एंटीसीडेंट के बाद आकर उसको स्पेसिफिक और पार्टिकुलर बनाता है तो ध्यान दीजिएगा उसके पहले डेफिनिट आर्टिकल the का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे मिसिंग था, यहाँ पे मिसिंग था आर्टिकल क्या? द। यहाँ पे द का प्रयोग होना चाहिए। एरर किस पार्ट में है? फर्स्ट पार्ट में। बाकी और सारी चीजें बिल्कुल सही है। एक क्लाउज हो गया, ध्यान दीजिएगा यहां से यहां देखोगे एक क्लाउज है और हमारा इज का सब्जेक्ट कौन है? टी है। ठीक है, टी है। अगर टी इज हॉट रहता तो सही हो जाता, चाय गर्म ही होता है, चाय गर्म ही होता है तो टी इज हॉट. लेकिन कोई भी चाय गर्म नहीं है, जो मैं पी रहा हूं वो क्या है? गर्म है। तो जब नाउन को स्पेसिफिक बना दिया जाता है, डेफिनिट बना दिया जाता है, पार्टिकुलर बना दिया जाता है, तो उसके साथ डेफिनिट आर्टिकल का यूज होता है। और डेफिनिट आर्टिकल क्या है? द। और इनडेफिनिट आर्टिकल क्या होता है? ए एन। ठीक है, जब किसी नाउन के बारे में आप नहीं जानते हैं या फिर किसी नाउन को लेकर इन जनरल बात कर रहे होते हैं, होल क्लास की बात कर रहे होते हैं, तो फिर आर्टिकल नहीं लगता है। जैसे ध्यान दीजिएगा, आ, पानी का कोई कलर नहीं होता, तो पानी का कोई कलर नहीं होता है, पानी अनकाउंटेबल नाउन है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ इन जनरल आर्टिकल नहीं लगता है। तो the water is colourless wrong हो जाएगा, आपको प्रयोग करना पड़ेगा वाटर is colourless. लेकिन जो पानी मैं पी रहा हूं वो गर्म है, तो आपको ऐसे यूज करना पड़ेगा filling the blanks which I am drinking is hot, तो फिर वहां पे आपको the water करना पड़ेगा। जैसे गंगा का पानी हिंदू के लाइफ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो कोई भी पानी नहीं, गंगा का पानी, और स्पेसिफिक हो गया तो the water use करना होगा, है ना। ठीक है, I hope कि आप समझ गए।
आगे चलोगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑल्दो, यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ऑल्दो एक साथ होना चाहिए था। ऑल्दो द पुलिस, यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस हो गया जो स्पेस नहीं होना चाहिए। Although the police officer sympathised with poor नहीं the poor, क्या होगा? The poor. यहाँ पे गलती है किस पार्ट में? फर्स्ट पार्ट में, क्योंकि विथ क्या है? प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के बाद या तो तुम नाउन लिखोगे या तो नाउन इक्विवेलेंट लिखोगे। पुअर तो क्या है? एडजेक्टिव है, तो पुअर से दो नाउन बनता है, एक पॉवर्टी और एक होता है the poor. तो पॉवर्टी मीन्स तो एक स्टेट हो गया, अवस्था, जिसका मीनिंग होता है गरीबी, लेकिन the poor का मीनिंग हो गया गरीब लोग। क्या? गरीब लोग। तो यहाँ पे गरीबी का सेंस नहीं है बल्कि गरीब लोग का सेंस है, तो गरीब लोग के सेंस में हम लोग को प्रयोग करना पड़ेगा क्या? The poor. और अगर गरीबी की बात करता तो क्या हो जाता? पॉवर्टी। तो the plus noun, sorry the plus adjective जो होता है, आपको याद रखना है कि the plus adjective noun equivalent होता है, नाउन के जैसा कार्य करता है, और ये चूंकि होल कम्युनिटी को दर्शाता है, किसको? होल कम्युनिटी को दर्शाता है, जिस कारण से ये ऑलवेज क्या होता है? प्लूरल होता है। याद रखना, ऑलवेज क्या होता है? प्लूरल होता है। और एक बात आपको और याद रखना है कि the plus adjective में कभी भी एस या ई एस का प्रयोग नहीं होता है। जैसे गरीब लोग ईमानदार होते हैं, उसको देखना पेपर में कितने तरीका से गलती करवा सकता है। गरीब लोग ईमानदार होते हैं, the poors are, uh, honest, the poors are honest, ये रॉन्ग है, पुअर में एस नहीं लगेगा। एक गलती और करेगा, the poor is honest, ये भी रॉन्ग है, the poor plural है तो इज नहीं आर लगेगा, तो क्या होगा? The poor are very honest या फिर ऑनेस्ट होगा, है ना। तो यहाँ प्रीपोजिशन के बाद नाउन का प्लेस होता है, तो पुअर तो नाउन नहीं है, लेकिन नाउन बनाने के लिए the poor लगा देंगे, होल कम्युनिटी गरीब लोग। He refuse to take an action against the क्या है? The rich man. यहाँ पे the plus क्या है? रिच, रिच हमारा क्या है? एडजेक्टिव। तो या तो ध्यान दीजिए the plus rich या तो मैन, ये क्या हो गया? नाउन हो गया। तो सर the plus adjective के साथ नाउन लिख सकते हैं? हाँ, the plus adjective के साथ नाउन लिख सकते हैं। ऐसी अवस्था में सिंगुलर प्लूरल दोनों होगा। जैसे the rich man बोलेंगे तो सिंगुलर है और the rich man बोलेंगे तो क्या है? प्लूरल है, ठीक है। और the plus adjective लिखेंगे तो हमेशा हमेशा के लिए प्लूरल हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया, गलती फर्स्ट पार्ट में है। आगे चलोगे, we are looking forward to, we are looking forward to, ध्यान दीजिएगा एक एक्सप्रेशन है लुक फॉरवर्ड टू, ठीक है, इसको फ्रेजल वर्ब में आपको पढ़ाया जाता है। लुक अप मीन्स डिक्शनरी में शब्द का मीनिंग ढूंढना, लुक फॉर मीन्स होता है तलाश करना, ढूंढना, और लुक एट मीन्स होता है किसी को देखना, लुक इनटू मीन्स जांच पड़ताल करना होता है, लुक इनटू मीन्स जांच पड़ताल करना होता है, और लुक फॉरवर्ड टू का मतलब होता है उत्सुकता से कोई सी चीज का इंतजार करना।
उत्सुकता में फ्यूचर में होने वाला किसी चीज या किसी घटना का इंतजार करना लुक फॉरवर्ड टू होता है। और आपको याद करना होता है मेरे भाई कि लुक फॉरवर्ड टू, याद रखना लुक फॉरवर्ड टू के एक्सप्रेशन में क्या आया हुआ है, टू आया हुआ है। लुक फॉरवर्ड टू ऐसे पढ़ाया जाता है कि इन जनरल टू के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। टू के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। लेकिन लुक फॉरवर्ड टू में ध्यान दीजिएगा हमेशा हमेशा के लिए क्या आएगा, we four आएगा, जिसका नाम क्या है, जेरंड है क्या, जिसका नाम क्या है, जेरंड है क्या, जेरंड है ना। लुक फॉरवर्ड टू के साथ जेरंड आएगा। ऐसे बहुत सारे एक्सप्रेशन है जिसके साथ ध्यान दीजिएगा जेरंड आता है, ठीक है, इसके साथ जेरंड आता है। ये आपको हंड्रेड मोस्ट इंपोर्टेंट रूल्स का एक सीरीज मैं चलाया था, उसमें भी ये रूल्स में पढ़ा कर अपलोड किया गया, तो उसको आप देख सकते हैं कि ऐसा कितने एक्सप्रेशन है जिसमें टू आता है और टू के बाद we four आता है। जैसे मैं बोल रहा हूं, शायद आपका रिवीजन हो जाए। Look forward to, in addition to, with a view to, due to, owing to, prone to, admit to, confess to, addicted to, habituated to, accustomed to और यूज टू, ये सारे के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, वर्ब प्लस आईएनजी, और एक है आपत्ति जताना ऑब्जेक्ट टू, ठीक है। तो इसके साथ we four लगाना था, तो यहाँ पे हियर नहीं होगा, यहाँ पे हियरिंग होगा। यहाँ पे क्या होगा, हियरिंग होगा, जो किस ऑप्शन में एरर है, बी पार्ट में एरर है, ठीक है, बी पार्ट में एरर है, अबाउट the missing fisherman, ठीक है, hearing news about the fisher missing fisherman. तो इसमें और किसी प्रकार का दिक्कत नहीं है। कह रहा है कि हम लोग ऐसा आशा कर रहे थे कि हम लोग वो समाचार प्राप्त करेंगे, पूरा उत्सुकता से इंतजार कर रहे थे क्या करने का, न्यूज सुनने का, क्या चीज के बारे में कि जो मिसिंग फिशरमैन है उसके बारे में कुछ चीजें पता चलेगा। तो गलती हमारा सेकंड पार्ट में हो गया। आगे बढ़िएगा। The actress was shocked, actress जो है शॉक्ड है by the news of her dog's death. तो यहाँ पे प्रीपोजिशन का एरर है, ध्यान दीजिएगा। जितने भी सरप्राइज एक्सप्रेस करने वाले वर्ड हैं, जैसे कि अलार्म हो गया, सरप्राइज है, शॉक है, पजल है, डिस्ट्रेस है, ये सब के साथ हम लोग प्रीपोजिशन एट लगाते हैं। तो यहाँ पे बाई का प्रयोग नहीं होगा, एट का प्रयोग होगा। लेकिन इसको हम अगले दिन बताएंगे, ठीक है, अगले दिन बताएंगे जब आ, अगला क्वेश्चंस बता रहे होंगे, नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस बता रहे होंगे, तब हम आपको बताएंगे कि शॉक्ड के साथ कब बाई लगता है और कब एट लगता है। तो आपको ऐसे देख कराना है, अगर आपको पढ़ाया गया है तो ध्यान दीजिए, देख कराना है और कमेंट करना है कि कब शॉक्ड एट होता है और कब शॉक्ड बाई होता है। ये आपको कमेंट करके बताना है भाई कि शॉक्ड के साथ कब बाई सही होता है और कब एट सही होता है। दोनों बिल्कुल सही है, शॉक्ड के साथ एट भी लगा सकते हैं, बाई भी लगा सकते हैं। लेकिन जब कोई व्यक्ति किसी चीज पर आश्चर्यचकित होता है, भौचक्का होता है, अवाक रह जाता है, तो उसके लिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
लेकिन मैं बता ही देता हूं, और शॉक्ड जब कोई व्यक्ति, जब कोई व्यक्ति किसी चीज पर शॉक्ड है, जो देखा जाए तो सोशल रूप से इमोरल है, अनैतिक है, जो नहीं होना चाहिए, वैसे किसी चीज पर क्या है वो शॉक्ड है, या वैसा कोई चीज किसी आदमी को सरप्राइज करता है, आश्चर्यचकित करता है, तो उसके लिए हम लोग बाई लगाते हैं। क्या लगाते हैं? बाई। जैसे I was shocked by his kidnapping, उसका किडनैपिंग जो है इमोरल चीज है, अनैतिक चीज है, जो नहीं होना चाहिए था, वो मुझे क्या किया है, शॉक किया है, सरप्राइज किया है, आश्चर्यचकित किया है, तो यहाँ पे बाई होगा। उस लड़की ने मुझे आश्चर्यचकित कर दिया, शॉक्ड कर दिया, तो I was shocked by her होगा। क्या होगा? बाई हर होगा। लेकिन किसी कुत्ते का मरने का न्यूज प्राप्त हुआ है तो ये सोशली देखा जाए तो अनैतिक काम नहीं है, इमोरल काम नहीं है, तो इसके साथ हम लोग क्या लगा देंगे, एट लगा देंगे। तो इसको याद कैसे करना है, शॉक्ड एट समथिंग होता है। कोई चीज पे आप शॉक्ड हो गए जो कि आपको नहीं होना चाहिए था, तो उसके लिए आप शॉक्ड एट का प्रयोग करेंगे। और जो ध्यान दीजिएगा सोशल चीजें नहीं है और वो आपको आश्चर्यचकित करता है कि ये कैसे हो सकता है, किसी के साथ इतना बड़े घटना, ऐसा ध्यान दीजिएगा गलत, इतना गलत काम कैसे हो सकता है, तो उसके लिए हम लोग शॉक के साथ बाई का प्रयोग करते हैं। तो गलती किस पार्ट में है, थर्ड पार्ट में। आगे बढ़िएगा, next question, one of the questions he asked me. ये तो देखोगे यहां से लेकर यहां तक एक अपने आप में क्लाउज है भाई, एक क्लाउज है। अब तुमको मजा आएगा। वन ऑफ द क्वेश्चन हम आपको आ, फर्स्ट वीडियो जो है उसमें आपको पढ़ाए थे, शायद आप देखे होंगे तो आपको पता होगा कि वन ऑफ के बाद क्या आता है, पीसीएन। वन ऑफ के बाद क्या आता है, पीसीएन। लेकिन हम लोग वर्ब सिंगुलर लगाते हैं। अगर यहाँ पे क्वेश्चन में एस नहीं रहता तो एरर हो जाता। तो वन ऑफ के बाद क्वेश्चंस बिल्कुल सही है, लेकिन वन के अनुसार वर्ब सिंगुलर लगना चाहिए, तो वाज हमारा सिंगुलर वर्ब भी बिल्कुल सही है। Who did you travel with, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मजा आ गया। ट्रेवल हमारा क्या है, वर्ब है, और वर्ब के तुरंत पहले इंटरोगेटिव सेंटेंस में जो आता है वो क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, डूअर होता है। अब कह रहा है कि आप किसके साथ ट्रेवल कर रहे थे, तो विथ हमारा क्या है, प्रीपोजिशन है। क्या प्रीपोजिशन। अब प्रीपोजिशन के साथ हम लोग ऑब्जेक्टिव केस यूज करते हैं। हु तो सब्जेक्टिव केस है, तो यहाँ पे हु का प्रयोग नहीं होगा, किसका प्रयोग होगा, हुम का। किसका, हुम का। ये ऑब्जेक्टिव केस में प्रयोग करना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, आपके गुरुजी पढ़ाए होंगे, हु हमारा क्या है, सब्जेक्टिव केस, हुज क्या है, पॉजेसिव केस, और हुम क्या है, ऑब्जेक्टिव केस, है ना। हुम क्या है, ऑब्जेक्टिव केस। तो ऑब्जेक्ट के स्थान पे हम लोग हुम का यूज करते हैं, ये ऑब्जेक्टिव है। हुज हम लोग पजेशन दर्शाने के लिए, अधिकार शो करने के लिए, और हु का प्रयोग होता है सब्जेक्टिव केस में। लेकिन इन तीनों का प्रयोग केवल और केवल पर्सन के लिए होता है, नॉन लिविंग के लिए हम लोग व्हाट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो who whose हुम का प्रयोग केवल और केवल प्रश्न करने के लिए, पर्सन के लिए होता है। ये सब्जेक्टिव केस में ये अधिकार दर्शाएगा और ये हमारा क्या होगा, ऑब्जेक्टिव केस होगा, है ना। तो एरर किस पार्ट में हो गया हमारा, सी पार्ट में। आगे चलोगे।
I know a doctor you are referring to, ठीक है, आप जिस डॉक्टर को रेफर कर रहे हैं मैं उनको जानता हूं। तो यहाँ पे डॉक्टर आया है, नाउन है, नाउन है, नाउन है, बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन छिपा हुआ है, ध्यान दीजिएगा रिलेटिव प्रोनाउन। मैं किसी डॉक्टर को नहीं जानता हूं। अगर आप ऐसे बोलते हैं कि मैं किसी डॉक्टर को जानता हूं, ठीक है, मैं किसी डॉक्टर को जानता हूं लेकिन याद नहीं आ रहा है, तो आप I know a doctor बोल सकते थे, ठीक है। ऐसे कोई बोले गया में मैं किसी डॉक्टर को या एक डॉक्टर को जानता हूं, तो I know a doctor सही होता, क्योंकि गया में बहुत सारे डॉक्टर हैं, आप किसी एक को जानते होंगे तो I know a doctor. लेकिन कोई भी डॉक्टर को मैं जानता हूं ऐसा नहीं बोल रहे हैं, आप उस डॉक्टर को जानते हैं, मैं उस डॉक्टर को जानता हूं जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं। तो आप ऐसे सोचिए, कोई भी डॉक्टर जिसको आ, जिसका आप चर्चा कर रहे हैं, जिसका आप चर्चा कर रहे हैं, जिसको आप रेफर कर रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर रिलेटिव प्रोनाउन छिपा हुआ है, ये डेफिनिट नाउन हो गया, ये क्या हो गया, डेफिनिट। और जब भी कोई नाउन डेफिनिट हो जाए, स्पेसिफिक हो जाए, तो उसके साथ डेफिनिट आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे दा का प्रयोग होगा क्या, यहाँ पे दा का प्रयोग होगा क्या, तो सही आंसर हमारा हो गया सेकंड। आगे बढ़ोगे, the introduction of job oriented courses in the self fascinating colleges, self financing colleges attract many students. देखोगे यहां पे क्या एरर होगा मेरे भाई, देखो the introduction of job oriented courses in the self facing colleges, यहां तक वर्ब नहीं आया है, ध्यान दीजिएगा यहां तक वर्ब नहीं आया है, फेसिंग तो हमारा प्रेजेंट पार्टिसिपल हो गया। टेंस होना चाहिए, बिना टेंस का कोई सेंटेंस संभव नहीं होता, तो टेंस तो होना चाहिए भाई। तो टेंस होने के लिए देखोगे अट्रैक्ट आपको दिख रहा होगा वर्ब, क्योंकि आकर्षित करना। इसके पहले कोई सब्जेक्ट है तो इनके बाद सेल्फ, सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्सेस आया है, ये तो इन का ऑब्जेक्ट हो गया। तो जो एक बार किसी का ऑब्जेक्ट बन जाएगा वो किसी का सब्जेक्ट बन ही नहीं सकता। अब क्या जॉब ओरिएंटेड कोर्सेस बनेगा सर? तो नहीं, ये ऑफ का ऑब्जेक्ट बन गया और फिर से ऑब्जेक्ट बन गया, तो ये अट्रैक्ट का सब्जेक्ट नहीं बन सकता। अभी तक इंट्रोडक्शन किसी से रिलेट नहीं किया है, प्रीपोजिशन के बाद वाले को देखते हैं कि ये ऑब्जेक्ट होता है, ये ऑब्जेक्ट होता है, ऐसे मान लेते हैं ए भी हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ प्रीपोजिशन के बाद जो आया। लेकिन प्रीपोजिशन के पहले वाला इंडिपेंडेंट होता है, अभी किसी के साथ रिलेट नहीं करा, रिलेट नहीं करा, तो ये किसी का सब्जेक्ट बनने के लिए क्या है, सज्ज है, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। और ये हमारा इंट्रोडक्शन नहीं है, इंट्रोडक्शन सिंगुलर है, तो इसके अनुसार यहाँ पे हम लोग सिंगुलर वर्ब लगाएंगे और सिंगुलर वर्ब लगाएंगे तो अट्रैक्ट नहीं अट्रैक्ट होगा क्या, अट्रैक्ट नहीं अट्रैक्ट होगा क्या? तो सही जो हमारा आंसर है भाई, सही आंसर वो क्या है, थर्ड होगा क्या, अट्रैक्ट्स होगा। और इतनी सी बात आपको अगर नहीं समझ में आती है तो मैं आपको पहले ही बढ़ा चुका हूं कि अगर वर्ब के पहले जो सब्जेक्ट है बहुत बड़ा है, एक से ज्यादा प्रीपोजिशन से कनेक्ट है, तो फर्स्ट प्रीपोजिशन को देखेंगे, फर्स्ट प्रीपोजिशन को देखेंगे, फर्स्ट प्रीपोजिशन मेरा क्या है, ऑफ है। देखो प्रीपोजिशन कितना आया है, इन भी प्रीपोजिशन है, ध्यान दीजिएगा, ऑफ भी प्रीपोजिशन है, लेकिन फर्स्ट प्रीपोजिशन को देखेंगे और फर्स्ट प्रीपोजिशन मेरा क्या है, ऑफ है, और ऑफ के पहले इंट्रोडक्शन सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब लगाते हैं तो अट्रैक्ट नहीं क्या होगा, अट्रैक्ट्स होगा। एरर किस पार्ट में है, थर्ड पार्ट में है ना, थर्ड पार्ट में। आगे बढ़िए, आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। देखो, it is better to keep one's head in the face of danger than lose one's courage. ये तो मस्त है। बेटर क्या है, सीडी, कॉम्पैरेटिव डिग्री, और कॉम्पैरेटिव डिग्री के साथ देन आना चाहिए। Then देखो कहीं होगा तो ये हमारा then आ चुका है प्रीपोजिशन, सीडी के साथ then आना चाहिए। अब यहाँ पे लूजिंग लिखा है, अगर then के बाद लूजिंग है, वर्ब आईएनजी है, तो then के पहले चेक कर लेना है कि वर्ब आईएनजी है कि नहीं। तो then के पहले चेक करोगे तो कहीं पर भी वर्ब आईएनजी नहीं है। हाँ, टू प्लस we one है, टू प्लस we one है। तो एक बात याद रख लीजिएगा कि टू प्लस we one का comparison to plus V one से होता है और जेरंड का कंपैरिजन जेरंड से होता है। वर्ब प्लस आईएनजी का कंपैरिजन वर्ब प्लस आईएनजी से और टू we one का comparison to plus verb two plus V one से। तो ये हमारा टू we one है, इन्फिनिटिव है, तो then के बाद भी इन्फिनिटिव होगा, तो लूजिंग नहीं होगा, टू लूज होगा क्या, टू लूज होगा क्या। गलती किस पार्ट में है, थर्ड पार्ट में है ना, गलती थर्ड पार्ट में है। वंस करेज बिल्कुल सही है क्योंकि किसी पर्टिकुलर पर्सन की बात नहीं करा है, इन जनरल बात कर रहा है, तो वंस हमारा पजेसिव एडजेक्टिव के रूप में बिल्कुल सही है। The short story should not exceed more than 200 words. जितने भी क्वेश्चंस लिए गए हैं ना, बहुत धाकड़ क्वेश्चन है भाई, ठीक है। ये 25 क्वेश्चंस अगर आप डेली लगा लेते हैं तो आपका प्रैक्टिस एक अलग लेवल का होगा, कॉन्सेप्ट आपका जो होगा ना बहुत अच्छा हो जाएगा, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा हो जाएगा, और कॉन्सेप्ट अच्छा होगा और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिएगा तो स्पीड भी आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। तो डेली 25 क्वेश्चंस लगाइए और फिर देखिए कि ग्रामर में जो आपका कॉन्सेप्ट है कितना तगड़ा हो जाता है, कितना धाकड़ हो जाता है, ठीक है। चलो टू शॉर्ट स्टोरी, क्योंकि क्वेश्चंस बनाने के बाद और सोल्यूशन देखने के बाद आपको रियलाइज होगा कि बहुत सारा चीज जो है जो आपको पहले पढ़ा हुआ है लेकिन अभी याद नहीं है, उसको भूल गए हैं, तो वो भी आपको रिकॉल होगा। डेली 25 क्वेश्चंस का लेक्चर देखना है। The short story should not exceed, exceed हमारा क्या है, मॉडल है, सॉरी ये should model है, तो हमारा क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया, मेन वर्ब। आप तो जानते ही हैं कि मॉडल के बाद क्या आता है, मेन वर्ब आता है, we one होता है, एक्सीड, ठीक है भी। और इसका मीनिंग जानते हैं क्या होता है, से ज्यादा होना, से ज्यादा होना। जब इसका मीनिंग से ज्यादा होना होता ही है तो इसके साथ मोर देन क्या होता है, सुपरफ्लुअस होता है। गलती किस पार्ट में है, सी पार्ट में। गलती किस पार्ट में है, सी पार्ट में। याद रखना, एक्सीड एक वर्ब है जो खुद ही कंपैरिजन कर देता है, जिसका मीनिंग होता है से ज्यादा होना। तो इसके साथ फिर से मोर देन क्या होता है, सुपरफ्लुअस होता है। जैसे रिटर्न का मीनिंग होता है वापस आना, तो इसके साथ बैक सुपरफ्लुअस होता है। कजन का मीनिंग ही होता है चचेरा मचेरा, फुफेरा फुफेरा, मौसेरा मौसेरी, भाई बहन, तो उसके साथ सिस्टर और ब्रदर गलत होता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से एक्सीड का मीनिंग ही होता है से ज्यादा होना, तो फिर इसके साथ मोर देन का प्रयोग गलत है। और ये ट्रांजिटिव वर्ब है, इसके साथ डायरेक्ट रूप से हमारा क्या आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा 200 वर्ड्स। गलती किस पार्ट में, सेकंड पार्ट में। आगे चलोगे, to die with honour is better than, देखोगे यहाँ पे सीडी आ गया, मैं बताया हूं कि सीडी के साथ प्रीपोजिशन then आना चाहिए। आगे we one है, पहले देख लो we one है क्या, तो नहीं, पहले क्या है, इन्फिनिटिव है टू प्लस we one, तो टू प्लस we one का कंपैरिजन टू प्लस we one से होगा, तो ये लीव नहीं होगा, टू लीव होगा क्या। यहां पे क्या हम लोग यूज करेंगे, टू लीव। गलती किस पार्ट में है, सी पार्ट, और बाकी किसी प्रकार का एरर नहीं है। आगे चलोगे, it is I, it के साथ हमेशा हम लोग इज लगाते हैं। यहाँ पे या तो दे रहे, यहाँ पे दे रहता तो भी it is they होता, यहाँ पे यू रहता तो भी it is you होता, क्योंकि इज तो इट के अनुसार लगता है ना। ऐसा नहीं करना कि आई के साथ एम लगा देना। यहाँ पे सब्जेक्ट इंट्रोडक्टिव सब्जेक्ट it होता है, लेकिन who relative pronoun है, रिलेटिव प्रोनाउन का एंटीसीडेंट कौन होता है, इसके पहले आने वाला नाउन प्रोनाउन। और आई, आई हो गया एंटीसीडेंट, तो रिलेटिव प्रोनाउन के बाद जो वर्ब आता है, रिलेटिव प्रोनाउन के तुरंत बाद जो वर्ब आता है इसके एंटीसीडेंट के अनुसार लगता है। और एंटीसीडेंट क्या है बाबू, आई है, और आई के साथ अब कभी भी इज नहीं लगा सकते, क्या लगाना होगा, एम लगाना होगा। गलती हमारा बी पार्ट में है। गलती किस पार्ट में है, बी पार्ट में है। Next, Gauri told me his name after he left. आप पढ़े हैं टेंस क्या, टेंस में पढ़ाया गया होगा past perfect tense. Past perfect में दो एक्शन होता था, एक पहले और एक बाद में होता था, बीच में गैप होता था। जो कार्य पहले होता था वो पास्ट परफेक्ट में, और जो कार्य बाद में होता है उसको रखते हैं सिंपल पास्ट में। जैसे डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था, तो पहले क्या हुआ, तो पहले रोगी मर गया, तो the patient had died. बाद में क्या हुआ, डॉक्टर आया तो बिफोर the doctor came. तो ध्यान दीजिएगा, पास्ट के दो एक्शन का चर्चा करना हो और दोनों आगे पीछे हुआ है, तो जो पहले हुआ है वो पास्ट परफेक्ट में और जो बाद में हुआ है सिंपल पास्ट में। नहीं समझे, पास्ट का जो एक्शन है, जो पास्ट में हुआ है वो सिंपल पास्ट टेंस में रहेगा। किस टेंस में, सिंपल पास्ट टेंस में। और जो पास्ट ऑफ पास्ट हुआ है, जो पास्ट के भी पास्ट में हुआ है, वो रहेगा हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस में। ठीक है, आप पूरा लिख लेना, मेरे पास समय नहीं होता है। पास्ट परफेक्ट टेंस में जैसे डॉक्टर आया पास्ट में, ये रहेगा सिंपल पास्ट, और रोगी मरा डॉक्टर के आने के भी पहले, तो ये तो पास्ट का भी पास्ट है ना, तो रहेगा पास्ट परफेक्ट में। तो आप देखिएगा क्या करा, गौरी मुझे उसका नाम बताई या कही, ये क्या हुआ है पास्ट में, क्या पास्ट में, लेकिन उसके जाने के बाद वो चला गया तब बताई, तो ये हमारा क्या है, past of past, past of past. तो पास्ट का टेंस तो सिंपल पास्ट होगा, सिंपल पास्ट का स्ट्रक्चर we to होता है, लेकिन पास्ट ऑफ पास्ट में ध्यान दीजिए, पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट में हम लोग हैड we three use करते हैं, तो लेफ्ट we to और we three दोनों का कार्य करेगा, तो इसको we three नाम दे देंगे और यहाँ पे ही और लेफ्ट के बीच में हैड को इंसर्ट कर देंगे, तो सही आंसर हमारा हो गया थर्ड। सही आंसर कौन हो गया, थर्ड। क्लियर है क्या? हाँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, John would have told you the truth if you had asked him. ये बताओ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो लोग बना दिए हैं या जो लोग आ, इस क्वेश्चन को पहले देखे हैं तो पहले कमेंट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, और फिर वीडियो को आप आ, स्टार्ट कीजिए और फिर देखिए कि मेरा आंसर आपके आंसर से मैच करता है कि नहीं। देखो एक क्वेश्चन क्या है समझिए। देखो यहाँ पे John would have told you the truth if you had asked me. देखोगे एक कंडीशनल सेंटेंस है, ये क्या है, कंडीशनल सेंटेंस है। कंडीशनल सेंटेंस हम आपको पढ़ाए हैं, ध्यान दीजिएगा, तीन प्रकार का, चार प्रकार का कंडीशनल पढ़ाए। एक पढ़ाए present hypothetical conditional sentence. Present hypothetical conditional sentence में सब्जेक्ट होता था, we to होता था, और इसके साथ पेयर हम लोग बनाते थे subject plus would plus V one से। सब्जेक्ट प्लस वुड प्लस किसे, we one से। एक होता था पास्ट का हाइपोथेटिकल कंडीशनल सेंटेंस, इसमें हम लोग पेयर बनाते थे subject plus had plus V three, had plus V three, और फिर सेकंड क्लाउज में हम लोग प्रयोग करते थे subject plus would plus have plus V three, ठीक है। ये पास्ट हाइपोथेटिकल था। इसका हम लोग इन्वर्जन भी दे सकते थे, इसका हम लोग इन्वर्जन भी प्रयोग कर सकते हैं। इन्वर्जन कहने का मतलब हैड को पहले प्रयोग कर लीजिए, उसके बाद हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा हैड प्लस सब्जेक्ट, और प्लस ध्यान दीजिएगा V three plus dot dot dot, और सेकंड क्लाउज में subject plus would have plus V three, ठीक है, we three, इसका हम लोग प्रयोग करते थे, ठीक है। और एक होता था सिंपल फ्यूचर का कंडीशनल, फ्यूचर का कंडीशनल, तो उसमें हम लोग एक बार V one V five use करते हैं और सेकंड क्लाउज में प्रयोग करते हैं क्या, shall oblique will plus V one का प्रयोग करते हैं, ये भी बताया गया। एक होता है जीरो कंडीशनल, जीरो कंडीशनल में दोनों क्लाउज में we one और वी फाइव का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ये चीजें पढ़े होंगे। अगर ये आप नहीं जानते हैं कंडीशनल सेंटेंस तो हंड्रेड मोस्ट इंपोर्टेंट रूल्स में रूल नंबर टेन है, जो कि यूट्यूब पर अपलोड है, चौवालीस मिनट का वीडियो है रूल नंबर टेन, इसको देख लोगे तो कंडीशनल, कंडीशनल सेंटेंस का ध्यान दीजिएगा, जितना भी समस्या है, प्रॉब्लम्स है, वो सब दूर हो जाएगा, ठीक है। जितने भी दिक्कतें आपको आती हैं वो सब फिर नहीं आएगा, देख लेना रूल नंबर टेन। तो इसको हम उतना विस्तार से नहीं बताते हैं, और बताएंगे भी तो पूरा समझाना पड़ेगा, एक घंटा इसी में लग जाएगा। तो यहाँ पे यही था कि देखोगे हैड प्लस क्या है, we three, had plus क्या है, V three, had plus V three. और मैंने बताया आपको कि हैड प्लस we three, ध्यान दीजिएगा, हैड प्लस we three आपको यहाँ दिखाई दे रहा है और हैड प्लस we three यहाँ दिखा रहा है। इसका पेयर किससे होता है, वुड है we three से, और ये हमारा क्या है, वुड है we three, और वुड है we three यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वुड have, और टोल्ड हमारा क्या है, we three. तो इसमें किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। थर्टी नाइन का आंसर हो जाएगा कौन सा, लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन।
My sister has read pages after pages. Noun में एक आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाता है, if two nouns connected with, if two sim, uh, two similar nouns या फिर if two same nouns connected with a preposition is always in singular form and given singular verb. तो दो नाउन अगर प्रीपोजिशन से जुड़ा हो तो दोनों हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है, तो पेज आफ्टर पेज हो ही नहीं सकता। हम लोग यूज करेंगे पेज आफ्टर पेज। क्या यूज करेंगे? पेज आफ्टर पेज। जैसे कि डोर टू डोर यूज करते हैं, door to doors to doors गलत हो जाता है, door to door. Words for words wrong हो जाते हैं, वर्ड फॉर वर्ड होता है। और बीमेन आफ्टर बीमेन गलत होता है, वुमेन आफ्टर वुमेन का प्रयोग करना होता है। गलती किस पार्ट में है? थर्ड पार्ट में। हैज के बाद रेड हमारा भी थ्री है, बिल्कुल सही है, एरर तो हमारा थर्ड ही पार्ट में था। Your success in IAS examination depends not only on what papers you have, uh, uh, selected, but on how have you have written them. देखोगे इसमें एरर क्या है, समझने का कोशिश कीजिए। फिर से एक बार पढ़ते हैं। Your success in the IAS examinations depends not only on what papers you have selected but on you have written them. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया, ध्यान दीजिएगा। आ, ये क्वेश्चन नंबर है 41। इससे पहले हम 40 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करवा चुके हैं और पहले कॉन्सेप्ट आ चुका है, अगर पूरे ध्यान से देखे होंगे तो हम बता चुके हैं आपको पहले के क्वेश्चन में कि नोट ओनली के साथ पेयर में क्या आता है। नोट ओनली के साथ पेयर में क्या आता है? बट आल्सो, बट आल्सो। लेकिन यहाँ पे तो उन्होंने केवल बट दिया है ना, यहाँ पे होना चाहिए था बट आल्सो। नोट ओनली का पेयर बट नहीं होता, नोट ओनली का पेयर होता है बट आल्सो। और नोट ओनली ध्यान दीजिएगा प्रीपोजिशन ऑन के सेवा में आया है तो बट आल्सो भी ऑन के सेवा में आया है। कितना सुंदर बात बताए थे कि नोट ओनली के साथ बट आल्सो, नाइदर के साथ नॉर, आइदर के साथ और, और ध्यान दीजिएगा बोथ के साथ एंड। अगर एक आता है प्रीपोजिशन की सेवा में तो दूसरा भी आएगा प्रीपोजिशन की सेवा में। गलती हमारा हो गया सी पार्ट में। यहाँ पे क्या है, आल्सो मिसिंग है। Next, heavy rains prevent us to do the cinema, sorry to go to the cinema. यहाँ पे एरर क्या है सुनोगे, प्रिवेंट का एक स्ट्रक्चर हम लोग ऐसे याद रखते हैं, prevent, prevent somebody from doing something, from doing something, किसी को कोई कार्य करने से रोकना prevent somebody from doing something होता है। प्रिवेंट के साथ साथ कभी-कभी रिस्ट्रेन भी लोग यूज करता है। रिस्ट्रेन मीन्स भी क्या होता है, रोकना, और प्रिवेंट मीन्स भी क्या होता है, रोकना। ठीक है, जैसे उन्होंने मुझे वहां जाने से रोक दिया, she prevented me from going there. ठीक है, she prevented me from going there. तो यहाँ पे एरर यही था कि टू गो नहीं होगा, फ्रॉम गोइंग होगा, फ्रॉम गोइंग।
from going. तो एरर किस पार्ट में हो गया हमारा? थर्ड पार्ट में, है ना, थर्ड पार्ट में एरर हो गया। आसान तो है। Next, if majority of the individuals in a state prosper the state itself would prosper. देखो क्या कर रहा है कि इंडिविजुअल्स का जो मेजोरिटी है, अगर ध्यान दीजिएगा स्टेट में, किसी भी स्टेट में यदि उन्नति करता है तो वो स्टेट, वो राज्य भी क्या करेगा, उन्नति करेगा। तो देखा जाता है कि ओवरऑल वहां के लोग जो हैं वो बढ़ रहा है आगे कि नहीं बढ़ रहा है। अगर ओवरऑल वहां के लोग, नागरिक अगर विकास करेंगे तो वो राज्य भी क्या करेगा, विकास करेगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन हो गया। इंडिविजुअल्स हमारा क्या है, पीसीएन है, और यदि मेजोरिटी ऑफ के बाद पीसीएन आता है तो ये भी प्लूरल मान लिया जाता है, ठीक है। Majority of, percent of, two thirds of, sum of, all of, most of पढ़ा है ना, इसके साथ प्लूरल नाउन आएगा तो ये भी प्लूरल हो जाएगा, अनकाउंटेबल आ जाएगा तो ये सिंगुलर हो जाएगा। अनकाउंटेबल तो आ ही नहीं सकता मेजोरिटी के साथ। अगर मेजोरिटी अकेले आता है तो सिंगुलर प्लूरल दोनों होगा, लेकिन मेजोरिटी ऑफ के साथ पीसीएन आ गया तो ये हमेशा प्लूरल होता है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में आपको पढ़ाया गया। तो इसके साथ प्लूरल वर्ब यूज करेंगे, प्रोस्पर हमारा वर्ब है तो ये प्लूरल वर्ब बिल्कुल सही है, इसमें किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। बट, आ, सॉरी सॉरी सॉरी, ये कंडीशनल सेंटेंस है, क्या लगा दिया, सीसी। देखोगे इफ क्या हो गया, सीसी हो गया, क्या इफ क्या हो गया, सीसी हो गया। The state itself would क्या है, प्रोस्पर। ये हमारा बताओगे प्रोस्पर क्या है, we one है। और मैं आपको अभी अभी बताया हूं कि किसी भी कंडीशनल सेंटेंस में, किसी भी कंडीशनल सेंटेंस में या कोई फ्यूचर का कंडीशनल है तो ई प्लस सब्जेक्ट के बाद we one और वी फाइव रहेगा। और ध्यान दीजिएगा सेकंड क्लॉज में सब्जेक्ट के साथ शैल या विल आएगा। क्या आएगा, शैल will plus क्या आएगा, we one आएगा। शैल ऑब्लिक will plus क्या आएगा, we one आएगा। ये इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। शैल will plus क्या आएगा, we one आएगा। तो आपने सिंपल प्रेजेंट यूज करा है जनाब, तो यहाँ पे आप वुड का प्रयोग कैसे कर सकते हैं, विल का प्रयोग कीजिएगा, विल का। तो सीधा कनेक्ट किससे है, वहां के मेजोरिटी ऑफ इंडिविजुअल से। अगर वो प्रॉस्पर करेगा तो वह स्टेट भी प्रॉस्पर करेगा। आगे, The motorists do not observe the traffic regulations, they will be stopped and ticketed and have to pay fine. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि यदि मोटर चलाने वाले लोग ट्रैफिक रेगुलेशन को नहीं मानता है तो उनको रोका जाएगा, उनका टिकट कटेगा और साथ ही साथ उनको फाइन किया जाएगा। तो ध्यान दो, बिलबी के बाद या तो we four आता है या तो बिलबी के बाद we three आता है। बिलबी के बाद we four आएगा तो एक्टिव होगा, जैसे I will be teaching English, मैं अंग्रेजी पढ़ाता रहूंगा, ये एक्टिव है। लेकिन I will be taught English, मुझे अंग्रेजी पढ़ाया जाएगा, ये पैसिव है। तो बिलबी के बाद we four रहेगा तो एक्टिव और बिलबी के बाद we three रहेगा तो पैसिव। एक्टिव कब होगा, पैसिव कब होगा, जब ध्यान दीजिएगा बिलबी के पहले डूअर होगा तो एक्टिव में जाएगा और बिलबी के पहले ऑब्जेक्ट होगा तो पैसिव में जाएगा। तो स्टॉप्ड हमारा क्या है, we three है, और ध्यान दीजिएगा टिकट भी क्या है, we three है। तो कहीं नहीं कि इसके लिए दे हमारा ऑब्जेक्ट हो गया, टिकट के लिए भी क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया।
दो जब भी थ्री है पैसिव में है तो ये एक्टिव में कैसे रहेगा? Have to pay a fine का मतलब हो गया उनको फाइन देना पड़ेगा। तो दो आप प्रयोग किए हैं पैसिव में और एक प्रयोग करेंगे एक्टिव में तो ये गलत हो जाएगा। पैरेललिज्म का रूल फॉलो होगा, जैसा फॉर्म एंड के पहले वैसा ही फॉर्म एंड के बाद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे यूज करना पड़ेगा क्या? फाइंड। गलती किस पार्ट में है? सी पार्ट में। फाइंड होगा ना। स्टॉप्ड एंड क्या होगा? फाइंड। और ये भी हमारा क्या हो गया? भी थ्री। तीनों क्या है? पैसिव में है। और इसके लिए भी दे हमारा क्या हो गया? ऑब्जेक्ट हो गया। ये तीनों वर्ब के लिए क्या है? ऑब्जेक्ट है। They stop नहीं किया है किसी को, बल्कि दे को ही स्टॉप किया गया है, पैसिव में हो जाएगा। I hope कि आपको अच्छा समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हाँ या ना में कमेंट जरूर कीजिएगा। और वीडियो आपको अच्छा लगेगा भाई, कॉन्सेप्ट अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। और आपका कोई दोस्त दूसरे सिटी में, दूसरा स्टेट में, दूसरा कंट्री में रहता है तो वहां तक वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा भाई। आगे चलोगे, क्वेश्चन नंबर है 45 में। देखो question number 45, he asked supposing if. ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। सपोज के साथ इफ नहीं आता है, सुपरफ्लुअस हो जाता है, तो आप इफ को हटा दीजिए या सपोजिंग को हटा दीजिए, दोनों सही हो जाएगा। What he would do, कह रहा है कि उन्होंने कहा कि मानो यदि वो फेल कर जाएगा तो आगे क्या करेगा, तो आप इफ को हटा देना, ठीक है, इफ को हटाना पड़ेगा आपको, ठीक है, तो इफ को आप हटा दीजिए। एरर किस पार्ट में है? बी पार्ट में है। मैं यहां से क्या पढ़ा है आपको कि सपोज के साथ इफ का प्रयोग नहीं होता है, सुपरफ्लुअस होता है, ठीक है। आगे चलो, He had a lot of difficulty to find the house. याद रखना, जब ध्यान दीजिएगा ऐसे आता है, डिफिकल्ट आएगा कहीं पे भी, तो डिफिकल्ट के साथ अगर आप सेंटेंस को आगे एक्सटेंड करना चाहेंगे वर्ब के माध्यम से तो टू प्लस we one का यूज करेंगे। किसका? टू प्लस we one से। लेकिन अगर मान लो कि डिफिकल्टी आ जाए, क्या आ जाए? डिफिकल्टी आ जाए, तो डिफिकल्टी के साथ फिर हम लोग लगाते हैं in plus verb plus I N G, बोले तो क्या? Gerund. Verb plus I N G बोले तो क्या? जेरंड। तो यहाँ पे डिफिकल्ट नहीं है, डिफिकल्टी है, और अपने साथ प्रीपोजिशन लेकर आता है इन, और आप जानते हैं प्रीपोजिशन के साथ वर्ब प्लस I N G आता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? जेरंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जेरंड बोलते हैं। एक बात याद रखना मेरे भाई, किसी भी प्रीपोजिशन के बाद टू को छोड़कर किसी भी प्रीपोजिशन के बाद वर्ब प्लस I N G बोले तो जेरंड का प्रयोग करते हैं। अब टू प्लस we one का प्रयोग नहीं कर सकते, यदि कर दीजिएगा तो कॉमन एरर। टू के साथ केवल we one आता है, बाकी अन्य प्रीपोजिशन के साथ हम लोग जेरंड यूज करते हैं। Next, patience as well as perseverance are necessary. आपको पढ़ाया गया है एज वेल एज, याद है? यदि दो subject as well as together with with and not except accompanied by unlike like के द्वारा जुड़ा हो तो वर्ब हम लोग फर्स्ट के अनुसार लगाते हैं।
एज वेल एज के पहले क्या है, पेशेंस है, और पेशेंस क्या है, सिंगुलर है, और सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब लगाते हैं तो आर नहीं क्या होगा, ईच होगा। लेकिन अगर एज वेल एज के जगह पर एंड होता और पेशेंस एंड परसिवरेंस होता तो स्वाभाविक सी बात है कि आर हो जाता, क्योंकि चर्चा का विषय दो हो जाता। लेकिन एज वेल एज है तो मेन जो सब्जेक्ट है पहले वाला है, बाद वाले को केवल नाम लिया गया है, इसका सेंटेंस में कोई रोल नहीं है। तो as well as together with with and not like unlike accompanied by except like unlike से जुड़ा हो तो मेन सब्जेक्ट पहले वाला होता है। आगे चलोगे, the passer by told us where was the marriage hall. ध्यान दीजिएगा, वेयर, वेयर से दो क्लाउज जुड़ा है, एक क्लाउज जुड़ा है देखो यहाँ, ये वर्ब है, वर्ब को ही क्लाउज बोल देंगे हम लोग, और यहाँ पे देखो एक वाज आया हुआ है, तो ये हो गया इंटरागेटिव कंजंक्शन। क्या हो गया, इंटरागेटिव कंजंक्शन। यदि डब्ल्यू एच दो क्लाउज को आपस में कनेक्ट करता है तो इंटरागेटिव कंजंक्शन होता है। और याद रखना मेरे भाई, इंटरागेटिव कंजंक्शन के बाद हमेशा हम लोग सकारात्मक संरचना का प्रयोग करते हैं। किसी भी कंजंक्शन के बाद सकारात्मक पॉजिटिव स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं, अफर्मेटिव स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं। और अफर्मेटिव स्ट्रक्चर का ध्यान दीजिएगा, अफर्मेटिव फॉर्म का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब। तो ये हो गया the marriage hall हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। The marriage hall क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। तो ये जो वाज आप प्रयोग किए हैं ना, ये हॉल के बाद होगा, हॉल के पहले नहीं होगा, हॉल के बाद होगा। Where the marriage hall was. जैसे उन्होंने मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या था, तो he asked me what was my name नहीं, he asked me what my name was. ऐसे तो आपको यही सही लगेगा वाज the marriage hall, क्योंकि इंटरोगेटिव है सर, लेकिन ये गलत है। आपको मैरिज हॉल का प्रयोग पहले करना पड़ेगा, वाज का प्रयोग बाद में। आपको बताया गया क्या, कोई भी कंजंक्शन हो, इंटर, इंटर, आपका इंटरागेटिव कंजंक्शन हो या फिर कोई भी कंजंक्शन हो, इसके बाद हमेशा प्रयोग करना सब्जेक्ट प्लस वर्ब का। वर्ब पहले आ ही नहीं सकता, आ गया तो कॉमन एरर हो जाएगा। आगे next, the increase in consumption is directly proportional to the increase in क्या है, इनकम। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इन्होंने प्रयोग किया है इंक्रीज। बहुत सारे बच्चे को लग रहा होगा कि इंक्रीज तो वर्ब है सर, इसको नाउन के रूप में कैसे यूज कर रहा है। तो आपको जानना होगा कि इंक्रीज वर्ब भी है और इंक्रीज क्या है, नाउन भी है। इंक्रीज मीन्स बढ़ना भी होता है और इंक्रीज मतलब वृद्धि भी होता है। द यहाँ पे लगा दिया आर्टिकल, डेफिनेट आर्टिकल सही है, क्योंकि कंजम्पशन की बात कर रहा है, केवल इंक्रीज नहीं बल्कि कंजम्पशन में इंक्रीज। तो the increase in consumption is directly proportional. Proportional हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव। प्रपोर्शनल हमारा क्या हो गया मेरे भाई, प्रपोर्शनल क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। इसके साथ क्या लगा हुआ है, एल, प्रपोर्शन, प्रपोर्शनल एडजेक्टिव। और एडजेक्टिव को क्वालिफाई कौन करता है, एडवर्ब। तो डायरेक्टली तो हमारा एडवर्ब हो गया ना, डायरेक्टली तो एडवर्ब हो गया। और इंक्रीज के लिए क्या आया है, इज आया है। तो कह रहा है कि जो खपत में जो वृद्धि हुआ वो समानुपाती है किसका, इनकम के वृद्धि में या बढ़ोतरी में। कहने का सीधा सा तात्पर्य है कि जिसका इनकम बढ़ेगा, जिस रेशियो में इनकम बढ़ेगा उसी रेशियो में ध्यान दीजिएगा खपत भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे भी द इंक्रीज है और यहाँ पे भी द इंक्रीज है, कंफ्यूजन हो रहा था तो आप हेल्प ले सकते थे। इन इनकम और यहाँ पे इन कंजम्पशन ये भी सही है, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में तो कोई गलती नहीं दिख रहा है तो नो एरर है, है कि नहीं। अगर आपको डाउट होता है तो थोड़ा सा रिलेट किया कीजिए भाई, रिलेट करोगे ना तो आंसर आपको इजीली मिल जाएगा। Question number 15, in Singapore my brother in law with his wife were present at the function. ये तो बिल्कुल सही है। इनका ऑब्जेक्ट कौन हो गया? सिंगापुर, और इन सिंगापुर पूरा हो गया क्या? ध्यान दीजिएगा adverb of place. My brother in law with का प्रयोग किया, आपको अभी अभी बताएं, as well as, along with, with, together with, and not, and not, except, except, accompanied by, like और अनलाइक के द्वारा दो सब्जेक्ट जुड़ा हो तो मेन सब्जेक्ट पहले वाला होता है। ब्रदर इन लॉ यहाँ पे हमारा सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे तो वर नहीं होगा, क्या होगा? वाज। मेनली कह रहा है कि मेरा साला जो है फंक्शन में उपस्थित था, अलग बात है उनके साथ ध्यान दीजिएगा उसका पत्नी चला गया, अलग बात है, लेकिन मेनली कहने का मतलब है क्या? ब्रदर इन लॉ। अगर बीथ को हटाकर एंड कर दे तो फिर दो पर्सन हो जाएगा, ब्रदर इन लॉ और his wife, तो फिर वाज नहीं वर होगा। लेकिन बीथ करा है तो केवल बाद वाले का नाम लिया है, लेकिन मेनली चर्चा का विषय ब्रदर इन लॉ का है। आगे चलोगे, क्वेश्चन नंबर 51, स्कार्सली, आपको पेयर पढ़ाया गया है ना, स्कार्सली के साथ वेन आएगा, हार्डली के साथ वेन आएगा, रेयरली के साथ वेन आएगा, नो सुनर के साथ then आएगा, नॉट ओनली बट आल्सो आएगा, नथिंग एल्स एट आएगा, बिटवीन एंड आएगा, आइदर और आएगा, नाइदर नॉर आएगा, नोट नो नो के साथ और आएगा, अदर देन आएगा, रेदर देन आएगा, है ना, लेस के साथ शुड आएगा, बिटवीन के साथ एंड आएगा, फ्रॉम के साथ टू आएगा, ठीक है, ये सब आप पढ़े होंगे मेरे भाई। तो स्कार्सली में एलवाई लगा हुआ है, मैं थोड़ा सा आसान करता हूं आपको, जैसे कि यार स्कार्सली हो जाएगा, हार्डली हो जाएगा, या फिर मान लीजिए कभी आपको लिखा हुआ मिल जाए बेयरली। ये बताओगे सब में कॉमन सी चीज है कि सब में एलवाई लगा हुआ है, जिसके जिसके साथ एलवाई लगा हुआ है उसके साथ पेयर में हम लोग then नहीं लगाते हैं, उसके साथ पेयर में क्या लगाते हैं? वेन लगाते हैं। एरर किस पार्ट में है? बी पार्ट में। एरर किस पार्ट में है? बी पार्ट में। लेकिन ध्यान दीजिएगा एक कंफ्यूजन और होगा, नो सुनर के साथ पेयर में आप क्या लगाएंगे? Then लगाएंगे। ऐसा क्यों बाबू? क्योंकि नो सुनर के लास्ट में देखोगे ईयर है, और ईयर है तो ये सीडी कंपैरेटिव डिग्री का फॉर्म है, और कंपैरेटिव डिग्री के साथ then लगाता है, और जब एल वाई रहेगा तो टाइम को दर्शाएगा, और टाइम के साथ हम लोग वेन या बिफोर लगाते हैं। तो गलती हमारा किस पार्ट में है? सेकंड पार्ट में। आगे चलोगे, the reason भाई ये बहुत मस्त क्वेश्चन है, पेपर में छप रहा है और फिर से छपेगा। या तो ध्यान दीजिएगा तुम्हारा लिखा हो the reason, या तो लिखा हो the reason या तो लिखा हो the reason why, ठीक है। इसके साथ ध्यान दीजिएगा पेयर में कभी भी तुम because का प्रयोग नहीं करना, कभी because of का प्रयोग नहीं करना। What is difference between because and because of? तो because of preposition है और because क्या है, कंजंक्शन है। इसके साथ भूल कर भी ड्यू टू का प्रयोग नहीं करना और इसके साथ भूल कर आप ओविंग टू का भी प्रयोग नहीं करना, क्योंकि the reason भाई कारण को दर्शाने के लिए आता है और जो साथ में लिखे हैं because of या फिर because या ड्यू टू या ओविंग टू, ये भी क्या है, कारण को दर्शाता है। तो दो कारण को दर्श, दो कारण, एक ही कारण को दर्शाने के लिए दो वर्ड नहीं आएगा, तो इसके साथ इसका प्रयोग कर लिया जाए तो ये गलत होता नहीं हो सकता है। अगर the reason भाई से सेंटेंस शुरुआत करेगा तो एरर ऐसा ही बनेगा और इससे ही बनेगा। The reason why he was rejected, उसको रिजेक्ट कर दिया गया, उसके पीछे वजह यह था कि वो बहुत ही ज्यादा यंग था, ठीक है, बहुत यंग था। तो यहाँ पे आप because का प्रयोग नहीं कर सकते, गलती किस पार्ट में है, सी पार्ट में। देखिएगा next question, the teachers of various schools met to discuss about how to improve the standard, uh, standard of English. यहां पे देखोगे टू के बाद we one आता है तो इन्फिनेटिव है, कहीं ना कहीं ये वर्ब का ही काम कर रहा है। और जब डिस्कस वर्ब का काम करेगा तो ये ट्रांजिटिव वर्ब होता है। कौन वर्ब? Transitive verb. और ट्रांजिटिव वर्ब के बाद डायरेक्ट हमारा ऑब्जेक्ट आता है, तो how to improve ये ऑब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है। तो डिस्कस के साथ आप अबाउट का प्रयोग नहीं कर सकते, ध्यान दीजिएगा। डिस्कस खुद ही ट्रांजिटिव होता है, डिस्कस समथिंग होता है, तो डिस्कस ध्यान दीजिएगा, डिस्कस के साथ कभी भी ऐसे अक्सर लोग बोलता है के बारे में चर्चा कर रहा था और के बारे का अंग्रेजी अबाउट यूज कर लेता है, लेकिन डिस्कस का मतलब ही होता है के बारे में चर्चा करना, तो अबाउट सुपरफ्लुअस होता है। जैसे रिटर्न का मतलब ही होता है वापस आना, तो इसके साथ बैक और अगेन गलत होता है। उसी प्रकार से डिस्कस का मीनिंग ही होता है के बारे में चर्चा करना, तो अबाउट गलत होता है। हाँ, चर्चा चलाने का आप अंग्रेजी यूज कर सकते हैं टॉक अबाउट, क्या टॉक अबाउट, तो टॉक अबाउट आपका सही है, टॉक अबाउट टेल अबाउट, लेकिन डिस्कस के साथ अबाउट नहीं यूज करना। गलती किस पार्ट में है, हमारा सेकंड पार्ट में है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए तो क्वेश्चन आज समाप्त हो चुका है, 53 क्वेश्चंस था, तो 1 से लेकर 53 क्वेश्चंस तक मैं सोल्यूशन करवा दिया हूं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे, आज यहीं तक अपना ख्याल रखिएगा। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है, कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लगा है, आपको मजा आ रहा है, तो आप सेशन को कंटिन्यूअसली वॉच कीजिए और अपना कॉन्सेप्ट को बेहतर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं कल, तब तक bye, take care, good night.